नमस्कार, मैं हूं नीलेश विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं इस समय UP news click dot com. आइए जानते हैं गांव के बारे में कि इस समय इस लॉकडाउन में क्या माहौल है गांव का इस कोरोना काल में। तो हम इस समय मौजूद हैं अयोध्या ज़िले के ब्लॉक सोहावल के ग्राम सभा बैदरापुर में मौजूद हैं इस समय और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं इस ग्राम सभा के प्रधान भाई साहब हैं।
बैदरा।
आइए इनसे हम जानते हैं इनकी ग्राम सभा की, इनके क्षेत्र के इस लॉकडाउन में क्या हालात हैं, क्या स्थिति हैं कोरोना को लेकर के। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। अ, सबसे पहले आप ये बताइए कि इस कोरोना की महामारी में जिला अधिकारी का क्या निर्देश था या जो निर्देश था उस निर्देश का पालन किया जा रहा है या नहीं?
जी। हमारे माननीय जिलाधिकारी महोदय का जो भी निर्देश था, निर्देशों का पालन हुआ। और ये कि सबसे पहले कि हम अपने ग्राम सभा में लोगों को ये बताया जाए कि एक दूसरे आदमी से कम से कम अगर कोई नरेगा का काम भी अगर चल रहा है तो भी दो मीटर की दूरी पर वो लोग रहें और बार बार अपना घर से बाहर निकलते हैं, घर आते हैं या घर पर भी रहें तो बार बार जो है हाथ धुलना, साबुन से हाथ धुलें।
जी। हम्म। हम्म।
ये जिलाधिकारी महोदय के हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, माननीय मुख्यमंत्री जी, उनके निर्देशों का यहाँ गांव में पालन किया जा रहा है। जो भी सरकारी सुविधाएं, वो चाहे अनाज फ्री हो, मैं महीने में दो दो बार राशन मिल रहा है इनको, गैस भी फ्री, तीन बार गैस भी इनको, पैसा भी इनके खाते में आ गया है।
जी। जी।
और हमारे माताओं के खाते में जनधन का जो है दो बार या ये पैसे पैसे भी आ गए हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
और हमारे जिलाधिकारी महोदय के निर्देशों का हम लोग पालन कर रहे हैं।
चलिए, सरकार का निर्देश ये भी था प्रधान जी कि किसी परिवार के पास राशन कार्ड हो या ना हो, कोई भी व्यक्ति गांव का अगर हमारे देश का है, इसी देश का, चाहे जो जो भी वर्ग का हो, उससे नहीं मतलब है, लेकिन कोई भूखा ना रहने पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या कोटेदार ऐसा तो नहीं कि जिसके पास राशन कार्ड नहीं है, हमने ऐसे सुना भी है कि कोटेदार ऐसा भी करते हैं अगर राशन कार्ड नहीं है तो उसको राशन नहीं देते हैं।
हम्म। हाँ, लेकिन नहीं, हम ना नहीं, ऐसा है, माननीय जिलाधिकारी महोदय के निर्देश पर हम लोगों ने, हम सेक्रेटरी लेखपाल तीनों लोग ये व्यवस्था किया है कि कोई भी आदमी हमारे यहाँ ऐसा नहीं है जो अपने परिवार से अलग है, उसको राशन हम लोग दिला रहे हैं।
तो आपके इस ग्राम सभा में क्या ऐसे आपको शिकायत कहीं हुई? चलिए, आप मनरेगा की बात कर रहे थे। मनरे इस लॉकडाउन में सरकार द्वारा निर्देश भी दिया गया कि मनरेगा का कार्य चालू रखा जाए, चलाया जाए।
हम्म।
जो भी गरीब प्रवासी मजदूर आए हैं वो कहने का मतलब पैसे से वो उनको दिक्कत ना हो।
ना हो।
तो इस लॉकडाउन में अगर कहा जाए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जो कार्य करते हैं, पालन तो करते ही होंगे।
करते हुए जी। हाँ वो हाँ उसको पालन करते हुए
आप क्या उनको निर्देश दिए हैं काम करते वक्त कि उनको ऐसे रहना चाहिए वहाँ पे?
हाँ वो अगर वो काम करते समय वहाँ इनके हाथ धुलने के लिए साबुन की व्यवस्था दी गई है और वहाँ पानी गुड़ की व्यवस्था की गई है कि वो जब पानी पिएँगे तो गुड़ खा करके तभी पानी पिएँगे और एक दूसरे से दो मीटर तीन मीटर की दूरी पर उनको काम नाप करके दिया जाता है कि आप दो मीटर की दूरी पर रहेंगे, आप काम करेंगे और खाते में इनके पैसा भी हर हफ्ते पैसे भी लग रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। चलिए,
ये सरकार की तरफ से ये हाँ लॉक हाँ हमारे यहाँ जो है चकरोट पटा है और दो दो तालाब पट हो गए हैं, एक तालाब पर काम चल रहा है।
क्या काम हुए हैं इस लॉकडाउन में मनरेगा के तहत? हम्म। अच्छा, जनप्रतिनिधि की अगर हम बात करें, चाहे वो इस जनपद के सांसद हों या इस क्षेत्र के विधायक हों, उनका क्या योगदान रहा इस लॉकडाउन में?
ये
अगर बात करें कि मजदूर प्रवासी लोगों के लिए उनका क्या योगदान रहा?
हाँ अब उनका योगदान भाई जो सरकार का निर्देश था उस निर्देश के अनुसार हमारे माननीय सांसद और विधायक वो गांव में जा कर के जो है लोगों से प्रधान के माध्यम से कि भाई आपके गांव में अगर कोई तकलीफ या हमारे लायक कोई सेवा हो आप लोग बताइए, या सरकार से कोई चीज़ हो तो आप बताइए, आप लोग हम जो है उसके लिए तैयार हैं।
जी।
ये हमारे माननीय सांसद और विधायक जो है
तो क्या आप कुछ कोई आपको ऐसी कमियां दिखाई दी जो उनको बताया गया वो उस आपके बात का वो?
नहीं अब नहीं हमारे हमारे ग्राम सभा में ऐसी कोई कमियां नहीं आई।
चलिए ठीक है।
और हमारे माननीय सांसद और विधायक जी भी अभी अभी कल भी आए थे और लोग गांव के लोग इकट्ठा भी हुए।
जी।
तो हाँ समस्या अपनी रखी, हाँ समस्या रखी गई, कोई ऐसी समस्या नहीं थी, जो समस्या रखी गई उसका समाधान करने के लिए वो आश्वासन दिया।
समस्या आपने रखी उनके पास? जी जी। सबसे बड़ी चीज़ इस क्षेत्र सुरक्षित हो, बहुत अच्छी बात है कि हम जानना चाहेंगे कि आपके इस क्षेत्र में या आरी बगल या आपके इस ग्राम सभा में कोई कोरोना मरीज पॉजिटिव मिला?
ये हाँ हमारे हमारे ही ग्राम सभा में एक मरीज शमशाद नाम का वो पॉजिटिव मिला और गांव को सील किया गया।
जी। हम्म।
वो गया चौदह दिन, उस चौदह दिन के बाद उसकी पॉजिटिव बजाय निगेटिव आया।
जी।
स्वास्थ्य विभाग ला करके जो है फिर उसको गांव में छोड़ा।
हम्म।
अभी भी अट्ठाईस दिन का ये होता है कि सील जो है वो अट्ठाईस दिन सील रहेगा।
हम्म।
अभी आज छब्बीस दिन हो रहा है, परसों जो है
गांव को इस लॉकडाउन में कोरोना की महामारी में सैनिटाइज भी करने का निर्देश था, कितनी बार किया गया आपके ग्राम सभा?
हम्म, दो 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 बार सैनिटाइज हमने करा दिया, एक बार जो है विभाग ने करा दिया, स्वास्थ्य विभाग ने करा दिया।
चलिए ठीक। आपके माध्यम से मास्क या सैनिटाइजर कुछ वितरण किया गया?
हाँ हाँ दो बार दो बार जो है मास्क वितरण किया गया।
हम्म हम्म।
दो बार।
दो बार।
सफाई कर्मी का क्या भूमिका थी इस लॉकडाउन में? क्या वो कार्य जो उनका कार्य था वो करते थे या?
हाँ। हाँ, हमारे यहाँ जो सफाई कर्मचारी हैं, तीन सफाई कर्मचारी हैं, तीनों राजस्व गांव हैं, तीन कर्मचारी हैं और बराबर हमारे यहाँ जो है सफाई कर्मचारी अपनी जो है देख रेख और
हम्म। राज्य सरकार का निर्देश ये भी है कि एक जुलाई से जितने भी विद्यालय हैं, प्राथमिक विद्यालय या जूनियर लेवल के जो भी स्कूल हैं, जितने भी एक जुलाई से विद्यालय को खोल दिया जाए, लेकिन सिर्फ उसमें अध्यापक ही आएंगे, भी बच्चों को वहाँ पे आने के लिए अनुमति नहीं दी गई है।
हम्म। हाँ नहीं।
तो स्कूल खुलने के पहले सफाई कर्मी का जो कार्य होता है, क्या अभी वो शुरू किए या अभी?
नहीं, हमारे यहाँ तो बराबर सफाई इसलिए हो रही है कि वही जो है वो सेंटर हम बना दिए थे, तो हमारे यहाँ विद्यालय रोज़ अभी ये तीन महीने बंद ज़रूर था, लेकिन विद्यालय हमारे यहाँ बराबर साफ होता है।
हम्म। जी। चलिए ठीक है, धन्यवाद।
हाँ।
आप कुछ हमारे दर्शकों को बताना बताना चाहेंगे कि किस तरीके से इस लॉकडाउन में, कोरोना की महामारी में कैसे रहना चाहिए उनको, क्या चीज़ें उपयोग करना चाहिए, कैसे क्या प्रयोग करना चाहिए?
हाँ बस बस हाँ भाई, जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री जी और जिलाधिकारी का निर्देश कि हम लोग एक दूसरे से जितना ज़्यादा से ज़्यादा दूरी बना करके रह सकें उतना दूरी बना करके रहें, कम से कम गांव के बाहर निकलें, गांव से कहीं अगर नहीं कोई ज़रूरत है तो हम लोग बाहर न जाएं,
जी। चलिए ठीक है, कहने का मतलब ये है कि अगर आप कहीं बाहर निकलते हैं तो उचित दूरी बना कर रखें।
उचित दूरी बना करके हमको जाना है।
कोई भी सामान अगर हम यूज करते हैं या उसको छूते हैं तो वो एक बार ज़रूर हाथ को सैनिटाइज कर लेना चाहिए सैनिटाइज़र के माध्यम से, और लोगों से दूरी बना कर रखें।
जी।
बाहर निकले तो मुंह पे मास्क लगा के ज़रूर निकले। बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रधान जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, धन्यवाद।